हेलो नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली एक बहुत बड़ी खबर आ रही है जिसके अंदर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर एक रिजोल्यूशन पास किया गया, जिस रिजोल्यूशन के तहत russia को United Nation Human Right Council से सस्पेंड कर दिया गया। russia जो कि 2020 के अंदर United Nation Human Right Council के अंदर इलेक्ट होकर आया था। अब कोई भी देश जो कि ह्यूमन राइट काउंसिल के अंदर इलेक्ट होकर आता है उसका टेन्योर होता है 3 साल का, मतलब russia का टेन्योर 2023 तक होना था। russia 2023 तक ह्यूमन राइट काउंसिल का मेंबर होना था, पर एक साल पहले ही ये रिजोल्यूशन पास करके russia को कर दिया गया है सस्पेंड। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि russia की ट्रूप के ऊपर एलिगेशंस लगे हैं। russia की ट्रूप जब पुल बैक कर रही थी यूक्रेन की राजधानी कीव से, उस दौरान में वहां की ट्रूप ने सिविलियन को मारा था जो कि ह्यूमन राइट का वायलेशन था, जिसके बाद में ह्यूमन राइट काउंसिल से सस्पेंड किया गया है russia को। russia पूरे United Nation Human Right Council के इतिहास में 2006 में यह संस्था बनी थी, उससे अभी तक में दूसरा ऐसा देश है जिसे सस्पेंड किया गया है। इसके पहले 2011 के अंदर लीबिया को सस्पेंड किया गया था ह्यूमन राइट काउंसिल से, जिस दौरान में गद्दाफी की सरकार थी और एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट चल रहे थे। उस दौरान में उस प्रोटेस्ट के खिलाफ एक वायलेंट क्रैकडाउन किया गया था जिसके अंदर लगभग 100 लोगों की मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद में ह्यूमन राइट काउंसिल से लीबिया को सस्पेंड किया गया था। russia अब दूसरा ऐसा देश बना। दोस्तों इंडिया का इसमें क्या स्टैंड रहा, किस तरीके से रिजोल्यूशन पास हुआ, इसके क्या इंपैक्ट होंगे, ये सारी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे। पर उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह 8 बजे हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा लाइव ली जाती है, आप यहाँ पर भी मेरे साथ में जुड़ सकते हो। और Unacademy के ऊपर एक बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है जहां पर 1 और 1.5 साल के सब्सक्रिप्शन के ऊपर 3 महीने का एक्सटेंशन और 2 और 3 साल के सब्सक्रिप्शन के ऊपर 6 महीने तक का एक्सटेंशन आप लोगों को मिलने वाला है। तो जाओ सब्सक्राइब करो। कोड क्या यूज करोगे दोस्तों? SRC10, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी। अब दोस्तों समझते हैं कि रिजोल्यूशन क्या है। ये वो रिजोल्यूशन है जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर लाया गया था with the title suspension of the right of membership of Russian Federation in the Human Right Council, जिसे प्रपोज किया था United States of America, Ukraine, European Union और लैटिन अमेरिका के कई सारे देशों द्वारा। इसके अंदर जब रिजोल्यूशन आया तो इसे किस तरीके से पास होना था। अगर जो देश यहां पर प्रेजेंट है जनरल असेंबली के अंदर, उन प्रेजेंट देशों में से 2/3 लोग इन फेवर में वोट कर देते हैं इस रिजोल्यूशन के, तब ये रिजोल्यूशन पास माना जाएगा। यहां पर उन देशों को नहीं जोड़ा जाएगा, ना तो प्रेजेंट में ना ही वोटिंग में, जो देश यहां पर एब्सटेन कर रहे हैं। अब अगर आप इसी चीज को नंबर में लाओ तो लगभग 175 देश जो है वो यहां पर प्रेजेंट थे, जिसमें से 58 देशों ने एब्सटेन कर दिया। तो 58 देशों को नहीं गिना जाएगा, 117 देशों को गिना जाएगा। इन 117 देशों ने यहां पर वोटिंग की।
जिसके अंदर से 93 देशों ने सपोर्ट किया है और 23 देश जो हैं उन्होंने सपोर्ट नहीं किया है। अब 117 का टू थर्ड से बहुत ज्यादा होता है 93, जिसके बाद में ये रिजोल्यूशन जो है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है। भारत ने इस रिजोल्यूशन को एब्सटेन किया है क्योंकि ये russia के खिलाफ था, और इंडिया ने जो रीजन दिए हैं वो कुछ इस तरीके से हैं।
India has abstained on the resolution adopted in the General Assembly today. We do so for reasons of both substance and process. Since the inception of the Ukrainian conflict, India has stood for peace, dialogue, and diplomacy. We believe that no solution can be arrived at by shedding blood and at the cost of innocent lives. If India has chosen any side, it is the side of peace, and it is for an immediate end to violence. We continue to remain deeply concerned at the worsening situation and reiterate our call for end to all hostilities. When innocent human lives are at stake, diplomacy must prevail as the only viable option. Recent reports of civilian killings in Bucha are deeply disturbing. We have unequivocally condemned these killings and support the call for an independent investigation.
इतनी बात समझ में आई कि भारत का स्टैंड क्या था। अब बात करते हैं United Nation Human Right Council की मेंबरशिप के बारे में, कौन देश यहाँ पर मेंबर होते हैं। तो एक्चुअल में क्या होता है, United Nation Human Right Council के अंदर लगभग 47 देश जो हैं वो मेंबर होते हैं, जिनका काम होता है ह्यूमन राइट को प्रोटेक्ट करना और प्रमोट करना। पर ये 47 देश इलेक्ट होते हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर, क्योंकि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ये वो बॉडी है जो कि यूनाइटेड नेशन की सारे पॉलिसीज वगैरह बनाती है। यहाँ पर सारे देश जो कि यूनाइटेड नेशन के भाग हैं वो बैठते हैं। यहाँ पर डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं सीक्रेट बैलेट के आधार पर, और पाँच अलग-अलग रीजन बांटे गए हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के जो देश हैं उन्हें पाँच रीजन के अंदर बांटा गया है। हर एक रीजन को अलग-अलग नंबर ऑफ सीट दी गई है और इन रीजन के अंदर आपस में इलेक्शन होते हैं। जैसे अफ्रीकन स्टेट को 13 सीट दी गई है, तो अफ्रीका के अंदर जो देश होंगे वो यहाँ पर वोट करेंगे और उसके आधार पर, मेजोरिटी के आधार पर देश जो है वो सिलेक्ट होंगे। लगभग 13 मेंबर अफ्रीकन स्टेट होंगे। इस तरीके से ये सीटें जो है बांटी गई है। अब कोई मेंबर अगर United Nation Human Right Council का मेंबर बन गया, कोई देश बन गया, तो उसके बाद में वो 3 साल तक ह्यूमन राइट काउंसिल का मेंबर रहता है, मतलब टेन और 3 साल का रहता है। एक बार आप सर्व कर गए, मतलब अगर आप 2 कॉन्जिक्यूटिव टर्म तक अगर सर्व कर गए तो आपका फिर री इलेक्शन इमीडिएटली नहीं हो सकता। उसके अलावा यहाँ पर एक प्रेसिडेंट और 4 वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। मैंने आपको जो रीजन बताया ना, वो रीजन देखो आप, टोटल 5 रीजन के अंदर जनरल असेंबली जो है वो बटी हुई है। तो यहाँ पर इन 5 रीजन को रिप्रेजेंट करते हैं एक प्रेसिडेंट और 4 वाइस प्रेसिडेंट, और इनका जो टेन्योर होता है वो 1 साल का होता है।
वहीं अगर हम लोग बात करें तो भारत जो है, ये यहाँ पर आपको इंडिया दिखेगा, ये सारे मेंबर जो हैं वो ज-, United Nation Human Rights Council के मेंबर्स हैं। 2024 के अंदर तक भारत जो है वो ह्यूमन राइट काउंसिल का मेंबर है। वहीं russia की अगर मैं बात करूं तो russia जो है ये रहा, जिसकी मेंबरशिप 2023 तक की थी। वहीं अगर हम लोग अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के अंदर जब डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी थी तो डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी के दौरान में अमेरिका ने यूनेस्को भी छोड़ दिया था, even United Nation Human Rights Council भी छोड़ दिया था। 2017 अक्टूबर के अंदर और 2018 के अंदर ये घटनाएं हुई थी। जून 2018 के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स ने ह्यूमन राइट काउंसिल छोड़ दिया था और अक्टूबर 2017 के अंदर उसने यूनेस्को छोड़ दिया था। ठीक है, तो अगर मैं अमेरिका की बात करूं जो इस रेजोल्यूशन को बहुत सपोर्ट कर रहा था, वो अमेरिका भी इस ह्यूमन राइट काउंसिल के अंदर बहुत एक्टिव नहीं था कुछ समय पहले तक। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे एस आर सी टेन कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो इट्स अ हाई टाइम। अभी सब्सक्रिप्शन के ऊपर बहुत अच्छे ऑफर चल रहे हैं, अभी डिस्काउंट अवेलेबल है, जहां पर अगर आप एक साल का या डेढ़ साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको तीन महीने का एक्सटेंशन मिलेगा, दो या तीन साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो छह महीने का एक्सटेंशन मिलेगा। आप लोग जब भी सब्सक्रिप्शन लो और कोड यूज करो एस आर सी टेन, तो उसके बाद में आपको मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा मौका है, जाओ सब्सक्राइब करो। अगर आपको कोई भी डाउट होता है आपकी प्रिपरेशन रिलेटेड तो आप लोग S R C ten Telegram group पे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है, वहां पर मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसके अलावा जयपुर के अंदर ऑफलाइन कैंपस खुला है, जो लोग अगर जयपुर के आसपास वाले रीजन में रहते हैं और ऑफलाइन कैंपस में पढ़ना चाहते हैं तो ये एड्रेस है, आप बिल्कुल से यहाँ पर जा सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।